आज इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप आईडीएफसी का क्रेडिट कार्ड यूज कर रहे हो और आपका कार्ड या तो ब्लॉक स्टेटस पे है या तो आपका कार्ड परमानेंट ब्लॉक है, ठीक है। एक होता है टेम्परेरी ब्लॉक होता है और एक होता है ब्लॉक स्टेटस होता है और एक होता है कि परमानेंट ब्लॉक, मतलब कार्ड को हमने कैंसिल कर दिया, ओके। तो कैसे उसको रीएक्टिवेट करेंगे आज इस वीडियो में जानेंगे। तो हाय, मेरा नाम अमन चौधरी, मेरे यूट्यूब चैनल amaninfo में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे यूनिक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो ना भूलें। आईडीएफसी का मेरे पास क्रेडिट कार्ड था और मैंने एक्चुअली पूरा आउटस्टैंडिंग क्लियर करके क्रेडिट कार्ड क्लोज कर दिया। तो क्रेडिट कार्ड कैसे क्लोज करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, तो मेरा आप डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है वीडियो का, आप उसको देख सकते हैं। अगर आपको कार्ड को रीएक्टिवेट करना है या कार्ड ब्लॉक है तो उसको एक्टिवेट करना है तो कैसे करते हैं आज इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले आईडीएफसी का मेरे पास देखो कार्ड है, यहाँ पे लिखा है request for closure, card close करने का मैंने रिक्वेस्ट दिया था, ओके। अब मुझे लगा कि नहीं मुझे कार्ड को यूज करना है, तो मैंने क्या किया, सबसे पहले कस्टमर केयर पे कॉल किया। कस्टमर केयर का नंबर है, आप यहाँ पे देख सकते हो one eight double zero one zero triple eight, okay. इस पर मैंने कॉल किया। कॉल करने के बाद मैंने क्या किया, सबसे पहले कस्टमर केयर टीम को बोला कि मुझे मेरा कार्ड एक्टिव करके चाहिए, क्योंकि कार्ड को यूज करना है मुझे, ठीक है। मैंने गलती से कार्ड कैंसिल करने का रिक्वेस्ट दे दिया। तो उन्होंने क्या किया, फटाक से रिक्वेस्ट लिया और रिक्वेस्ट लेने के बाद में उसको रेस कर दिया, ओके। तो आज मॉर्निंग में मुझे मेल आया कि आपका कार्ड मतलब रिक्वेस्ट कैंसिल हो गया, आपका कार्ड रीएक्टिवेट हो जाएगा विद इन फाइव डे में, ओके। सेकंड क्या होता है, अगर आप कार्ड कैंसिल कर दिए सपोज that एक तारीख को और आपने रिक्वेस्ट अगर आप दे रहे हो आठ तारीख को, तो वैलिड नहीं रहेगा। सात दिन के अंदर आपको रिपोर्ट करना होता है कस्टमर केयर टीम को कि मैंने कार्ड गलती से कैंसिल किया है और मुझे रीएक्टिवेट करना है, तो हो जाता है सात दिन के अंदर, ओके। और ये आप देख सकते हो, मुझे एक मेल भी आया I D F C bank की तरफ से कि dear customer, we are happy that you are choose to continue with I D F C bank credit card, ठीक है। और ये मुझे ये मेल आया था। तो ऐसे ही आप भी रिक्वेस्ट दे के और अपने कार्ड को रीएक्टिवेट कर सकते हो। कार्ड अगर ब्लॉक है तो वो भी आप कस्टमर केयर टीम को पूछ सकते हो कि रीज़न क्या है ब्लॉक करने का, या परमानेंट ब्लॉक है तो उसको रीएक्टिवेट कैसे करते हैं, या टेम्परेरी ब्लॉक है तो उसको रिप्लेसमेंट कैसे करते हो, कस्टमर केयर टीम से आप कर सकते हो। बाकी तो रिप्लेसमेंट कैसे करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया तो उसका आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सेकेंड, ब्लॉक कैसे करते हैं इस पर मैंने मैंने एक वीडियो बनाया तो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड थर्ड, अगर आपने कार्ड को कैंसिल कर दिया तो एक्टिवेट कैसे करेंगे, तो यही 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 टॉपिक पे मैंने इस वीडियो बना दिया है। आप इस वीडियो को देख के अगर आपका कार्ड कैंसिल है तो आप इसको रीएक्टिवेट करा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में thanks for watching this video. Video अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब शेयर, और कुछ जानना है तो प्लीज़ कमेंट कर देना। मिलते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.